नमस्कार। हिंदी साहित्य में छायावाद जो है, उसके बाद अनेक प्रकार के वाद जो है, वो हमारे सामने आते हैं। छायावाद जब अति सूक्ष्म हो चुका था, कवि अपनी व्यक्तिगतता से ऊपर नहीं उठ रहे थे, प्रेम और प्रकृति के बीच में वो जूझ रहे थे, ऐसे में कई लोगों ने उनको पलायनवादी कवि भी कहा। किंतु उसके बाद समय की ज़रूरत के हिसाब से एक नया वाद आया जिसका है नाम है प्रगतिवाद। प्रगतिवाद जो है वो शोषण और शोषित की बात करता है। शोषित लोग जो है, जिसको जो मिलना, अपने काम के बदले जो मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है, यानी कि उसका शोषण हो रहा है, और जो लोग उनका शोषण कर रहे हैं वो वो खुशी से झूम रहे हैं, वो अच्छे से ज़िंदगी जी रहे हैं, और ऐसे शोषितों की आवाज़ बनना उस समय की ज़रूरत थी। तो प्रगतिवाद में ये बात खास थी। आज हम बात करेंगे नागार्जुन की। नागार्जुन का मूल नाम जो है वो वैद्यनाथ मिश्र है, और नागार्जुन के नाम से उनको बाबा नागार्जुन भी कहा जाता है। उस नाम से उन्होंने बहुत सारी कविताएँ भी लिखी, काव्य संग्रह दिए, जिनमें शोषण और शोषित की बात है। उन्होंने कहा है कि अपने जन कवि होने की घोषणा करते हुए वो कहते हैं कि जनता मुझसे पूछ रही क्या बतलाऊं, जन कवि हूं साफ कहूंगा क्यों हकलाऊं। वो जो कहना था वो एकदम सामने से कह देते थे, बिल्कुल हकलाहट नहीं होती उनमें। तो ऐसे कवि थे। उनको आधुनिक कबीर भी कहा जाता है कि जिस प्रकार से कबीर ने अपने समय में व्याप्त जो बदिया थी उसको बिल्कुल विद्रोहात्मक रूप से हमारे सामने अभिव्यक्त किया था, बिल्कुल उसी प्रकार नागार्जुन ने भी हमारे सामने उस समय की जो विसंगतियां थी, जो बातें थी, जो शोषण हो रहा था या राजनीतिक जो बात थी, वो सबको हमारे सामने अभिव्यक्त किया है। उनकी कविता में हमें बहुत बातें जो है जानने को मिलती है। तो और आज उनकी एक कविता अकाल और उसके बाद उसकी हम चर्चा करेंगे। कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। ये पहली घटना है। दो बातें, अकाल और उसके बाद। तो पहले अकाल की जब स्थिति थी तब क्या था, वो कहते हैं कि कई दिनों तक चूल्हा रोया, चक्की रही उदास। अकाल शब्द से हम सब परिचित हैं।
किंतु अकाल को किसी ने ज़्यादा भोगा भी नहीं होगा। अगर भोगा है उसको पता है, तब उनको ये कविता सार्थक लगती है कि कई दिनों तक चूल्हा रोया। चूल्हा जो रोना मतलब कि ये जन सजीवता का प्रतीक है। चूल्हा जलता है तभी आदमी खाना खाता है, खाना खाता है तब जिंदा रहता है। किंतु चूल्हा रो रहा है, वो तड़प रहा है कि मैं क्यों नहीं चल रहा हूँ, क्योंकि घर में कुछ है नहीं, अकाल की स्थिति है। चक्की रही उदास, चक्की भी उदास है। कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कानी कुतिया सोई उनके पास। नागार्जुन जो है वो जमीन से जुड़े हुए यथार्थवादी रचनाकार है और उन्नीस सौ सत्तावन में ये जो कविता है वो अत्यंत सरल शैली में लिखी गई थी। तो उन्होंने जो देखा कि भूख क्या होती है, महामारी क्या होती है, उसमें सिर्फ आठ पंक्तियों में यह कविता जो है अपने भावों को वो अभिव्यक्त करते हैं। और जो स्थितियों का वर्णन उन्होंने किया है, अकाल की काली छाया मनुष्य पर ही नहीं, केवल पशु पक्षियों पर या जीव जंतुओं पर मंडराती दिखाई दे रही। केवल अकाल से केवल मनुष्य नहीं दुखी होता, मनुष्य पर कितने लोग निर्भर हैं। इसीलिए वो कहते हैं कि चक्की उदास है, चूल्हा रो रहा है और कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास। आप देखिए, घर में जब भी खाना बनता है तो उसमें कुत्तों का भी भाग होता है। तो कानी कुतिया सोई उनके पास। अकाल की स्थिति का प्रभाव जो है वो प्राणी पर भी पड़ता है। साथ साथ कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त। छिपकलियों की गश्त लगना यानी कि जीव जंतुओं पर भी ये अकाल की छाया जो है वो मंडराती है। तो अकाल इतना भयानक है कि जिसकी वजह से घर के लोग अपने जीवन को बचाने हेतु अन्यत्र चले गए हैं, या तो घर में कोई है नहीं, या तो कुछ सुविधाएँ नहीं है। तो छिपकलियों की गश्त लगी रहती है। आप देखिए कि सृष्टि का जो चक्र है वो एक दूसरे पर आधारित है। एक जो बड़ा जीव है वो छोटे जीव को खा रहा है और वो भी जिंदा रहने के लिए कुछ ना कुछ तो खाता ही होगा। तो ये छिपकलियाँ भी है वो भी गश्त लगा रही है कि खाना क्यों नहीं रहे, उनके लिए जो खुराक है जीव जंतु वो भी नहीं आ रही है। तो कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। चूहों को हम सब जानते हैं कि घर में अगर दाने हैं तो चूहों का होना अनिवार्य है, तो चूहे कहीं से भी आ जाते हैं, किंतु दाने ही नहीं है तो चूहे भी हालत जो है वो शिकस्त है, जैसे हार गए हो। चूहे वैसे हारने वाले होते हैं, पकड़ में भी नहीं आते, तो चूहे भी हार गए हैं। इस प्रकार की स्थिति है। चार लाइन में उन्होंने अकाल की स्थिति बताई है कि चूल्हा रो रहा है, चक्की उदास है, कानी कुतिया उस चूल्हे के पास सो रही है, छिपकलियों की गश्त लग रही है और चूहों की हालत जो है वो शिकस्त हार गई है, ऐसा हो जाए। मतलब कि ये जो चार लाइन में कवि ने अकाल की स्थिति का वर्णन किया है, अकाल जब होता है तब व्यक्ति या मनुष्य के साथ बहुत सारे जीव जंतु भी जुड़े हुए होते हैं, तो ऐसी स्थिति में मनुष्य का खाना भी पूरा नहीं हो पा रहा है, वो कहीं और चला गया है या तो घर में कुछ है नहीं, यानी कि ये दुखद या तो निराशाजनक वातावरण जो है वो हो रहा है। एक तरफ से शोषण भी है कि शोषण जब होता है, जिसको जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिलता है तो पूरा कैसे पड़ेगा। तो ये जो चार लाइन है वो शोषण की बात है या तो अकाल की स्थिति जो है उसकी बात है। किंतु जब अकाल नहीं रहता है, अकाल के बाद जो है वो कैसी स्थितियां होती है, उसको चार लाइन में कहते हैं कि दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआँ उठा आँगन के ऊपर कई दिनों के बाद, चमक उठी घर भर की आँखें कई दिनों के बाद, कौवे ने खुजलाई पांखें कई दिनों के बाद। तो ये चार लाइन में अकाल के बाद की जो स्थिति थी उसका वर्णन कवि कहते हैं। और ये जो आगे की पंक्तियों में हमने निराशाजनक स्थिति देखी या तो निराशामय वातावरण देखा, उस वातावरण से विपरीत यहाँ पर और बात है, यहाँ पर खुशी का माहौल है। क्यों? क्योंकि दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, बहुत दिनों के बाद, अकाल के बाद की स्थिति है। ये एक आशा है भविष्य की कि दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआँ उठा आँगन के ऊपर कई दिनों के बाद। गांव में जब भी चूल्हा जलता है तो धुएँ ऊपर उठते हैं, पता चलता है कि किसी का चूल्हा जला है। तो ये धुआँ उठा आँगन के ऊपर कई दिनों के बाद, दाने आए तो खाना बन रहा है, खाना बन रहा है तो चूल्हा जलता है। जो शुरुआत में कवि ने कहा था कि कई दिनों चूल्हा रो रहा था, वो आज खुश है। क्यों? क्योंकि अब जो है वो जलने लगा है, धुआँ ऊपर उठने लगा है। चमक उठी घर भर की आँखें कई दिनों के बाद। घर भर की आँखें, घर में जो हमने देखा था कि कानी कुतिया थी, छिपकलियाँ थी, चूहे थे, उन सब की जो हालत है अब वो खुश हो रहे हैं। वो देखते हैं कि धुआँ उठ रहा है, कुछ न कुछ बन रहा है। तो खाना केवल मनुष्य पर ही, मनुष्य के लिए ही नहीं है, बहुत सारे लोग उस पर निर्भर हैं। तो वो देखते हैं, वो खुश हो जाते हैं। तो घर भर में जितने जीव जंतु है, प्राणी है, पशु पक्षी है, वो सब जो है खुश हो जाते हैं, वातावरण सुखद बन जाता है। और कौवे ने खुजलाई पांखें कई दिनों के बाद, कौवा जो है अपनी पाखों को खुजला रहा है, उसको लगता है कि आज खाना मिलेगा।
यहाँ पर कौवा जो है वो एक तरह से महाजनी सभ्यता का भी प्रतीक है कि महाजनी लोग जो है, शोषण करने वाले लोग जो है, एक तरफ से तो देखते हैं कि घर में कुछ आए तो वो ले जाए, तो इस प्रकार पाखों का खुजलाना, उसे अच्छे लगने की बात कर रहे हैं कि भाई अच्छा है, सब आया है तो हम ले जाएंगे। तो इस प्रकार से छोटी सी ये कविता अकाल और उसके बाद, अकाल के समय में क्या स्थिति थी और अकाल के बाद की क्या स्थिति है वो यहाँ पर बता रहे हैं। प्रगतिवादी चेतना की ये कविता है और सतरंग पंखों वाली संग्रह से ये कविता ली गई है। तो यहाँ पर जो है नागार्जुन जनवादी कवि है, जनचेतना के कवि है, आम आदमी से जुड़े हुए कवि है और आम आदमी से जुड़ने के कारण उन्होंने जो जो देखा, उन्होंने जो भोगा है वो बिल्कुल हमारे सामने जो है अभिव्यक्त कर रहे हैं। तो इस प्रकार से जो नागार्जुन की कविताओं में प्रगतिवादी चेतना जो है इस कविता में देखने को मिलती है। दो स्थितियों की हमारे सामने बात है। कई बार क्या होता है कि शोषण कर, शोषण जो है वो हो रहा है मजदूरों का, शोषित लोग जो है, ज़मींदार लोग जो है, उनकी ज़मीन भी हड़प ले रहे हैं, इसीलिए उनके पास दाने दाने को मोहताज होना पड़ रहा है। अगर उनके पास कुछ होता तो वो कुछ प्रकार से स्थितियाँ और होती, किंतु जैसे ही अकाल पड़ता है तुरंत दर में दाने खत्म हो जाते हैं और सभी लोग उस पर निर्भर होते हैं। तो ये स्थिति है। तो शोषण जो है वो मजदूरों का होता है। जो लोग काम करते हैं, जो लोग मजदूरी करते हैं, उनको कुछ नहीं मिल रहा है और जो केवल देख रहे हैं या केवल इशारे कर रहे हैं उनको बहुत कुछ मिल रहा है। तो ये शोषक वर्ग जो है वो बिल्कुल मजदूरों का शोषण कर रहा है, उस बात को यहाँ पर प्रकट किया गया है। धन्यवाद।